Hello friends, welcome back to English with Asha ma'am. आज के वीडियो में हम लोग इंग्लिश सीखेंगे कोटेशंस के द्वारा, रोचक वाक्यांशों के, कहावतों के द्वारा। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है और सबकी सब फेमस पर्सनैलिटीज ने बोली हैं, तो बहुत कुछ आपको सीखने के लिए मिलेगा। आइए शुरू करते हैं। Boost English vocabulary through quotes. Boost मतलब बढ़ाइए अपनी इंग्लिश की वोकेबुलरी या शब्द भंडार को कोट्स के द्वारा। If you fail never give up. Give up एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब होता है कि हार न मानना। If you fail, अगर आप नाकामयाब होते हैं, कभी भी हार मत मानिए, because क्योंकि एफ ए आई एल, तो फेल की स्पेलिंग ये है और अगर इसको हम एक एक लेटर को अलग अलग पढ़ेंगे एफ ए आई एल, तो फेल जो होता है मीन्स, उसका मतलब होता है फर्स्ट अटेम्प्ट इन लर्निंग। तो अगर आप सबका पहला पहला लेटर ले लें F A I L, first attempt, पहला प्रयास, इन लर्निंग सीखने का। तो, तो अगर आप कभी नाकामयाब होते हो तो आप हार मत मानिए, क्योंकि आप उसको इस तरीके से भी कह सकते हैं कि मैंने कुछ ना कुछ इस हार से भी सीखा है। If you fail never give up because fail means first attempt in learning. ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की है कोटेशन। सेकेंड है I am not handsome. तो हैंडसम मीन्स सुंदर, आकर्षक। हैंडसम यूज किया जाता है बॉयज के लिए और ब्यूटीफुल जो एडजेक्टिव है वो यूज किया जाता है गर्ल्स के लिए। I am not handsome, मैं सुंदर नहीं हूं, तो अपने लिए कहा है उन्होंने ये। But I can give my hand to someone, लेकिन मैं I can give my hand, so giving one's hand to someone मतलब किसी की मदद करना, ठीक है। तो गिव my hand, लेकिन मैं किसी की मदद कर सकता हूँ, to someone, hand to someone, या किसी को मैं अपना हाथ दे सकता हूँ, मतलब मदद का हाथ किसी की तरह बढ़ा सकता हूँ। Who needs help, जिसको कि मदद की जरूरत है, नीड्स जरूरत है, because क्योंकि beauty is required in the heart, क्योंकि जो सुंदरता है उसकी जरूरत तो होती है दिल में। लोगों का दिल जो है वो सुंदर होना चाहिए, नॉट इन द फेस। और सिर्फ शक्ल सूरत ही जरूरी नहीं है कि अच्छी होनी चाहिए, लोगों का दिल सुंदर होना चाहिए। तो यही नेक्स्ट देखते हैं। Dream is not that which you see while sleeping. Dream mean सपना, इज नॉट वो नहीं है, दैट विच यू सी जो आप देखते हैं, वाइल स्लीपिंग सोते वक्त या सोते समय। इट इज समथिंग ये तो वह है, that does not let you sleep जो कि आपको Does not let you sleep, सोने नहीं देता है। तो सपना क्या होता है? वो नहीं है जो आप सोते वक्त देख रहे हो, सपने ले रहे हो। सपना तो वो है कि जो आपको सोने ही नहीं देता है। Dream is not that which you see while sleeping, it is something that does not let you sleep. You can not change your future. You can not change, आप बदल नहीं सकते हो योर फ्यूचर, अपना भविष्य। तो भविष्य तो पहले हमने अपना देखा ही नहीं है, और जो है हमारे लिए भविष्य में स्टोर, वो भी हम चेंज नहीं कर सकते। You can not change your future, आप अपना भविष्य बदल नहीं सकते हैं। You can change your habits, लेकिन आप अपनी आदतें बदल सकते हैं, क्योंकि वो आपकी आदत होती है, वो आपके कंट्रोल में है। And surely your habits will change your future. And surely, surely means बिना शक के, ये कह सकते हैं निसंदेह या बिना शक के हम कह सकते हैं योर हैबिट्स, जब आप अपनी आदतें बदल लोगे तो योर हैबिट्स, आपकी आदतें, विल चेंज योर फ्यूचर, वो बदल देंगी। विल चेंज फ्यूचर टेंस में है तो वो बदल देंगी आपका भविष्य। तो भविष्य तो हमने देखा नहीं है, और भविष्य अच्छा बनाने के लिए हमको अच्छी आदतें अपनानी होंगी। अगर आदतें अच्छी होंगी तो निसंदेह बिना शक के हमारा फ्यूचर जो है वो अच्छा ही होगा। Failure will never overtake me. Failure means असफलता, नाकामयाबी। विल नेवर, तो फ्यूचर के लिए बोला है कि will never overtake me. Overtake मतलब मुझसे आगे बढ़ जाना, आगे निकल जाना। तो सफ-, असफलता कभी भी मुझसे आगे नहीं निकल सकती, मुझे हरा नहीं सकती। इफ माई डिटर्मिनेशन, डिटर्मिनेशन दृढ़ संकल्प, माई मेरा, अगर if to succeed is strong enough, तो अगर मेरा दृढ़ संकल्प, टू सक्सीड मतलब कामयाब होने के लिए मेरा दृढ़ संकल्प इज स्ट्रांग इनफ, इनफ काफी और स्ट्रांग मजबूत, काफी मजबूत है तो असफलता भी मुझसे आगे नहीं निकल सकती, मुझे हरा नहीं सकती। ठीक है, तो failure will never overtake me if my determination to succeed is strong enough. असफलता मुझे कभी हरा नहीं सकती अगर मेरा दृढ़ संकल्प, जो कि कामयाब होने का मेरा दृढ़ संकल्प है, वो काफी मजबूत है। नेक्स्ट है all of us do not have equal talent. अब ये अच्छी बात कही गई है कि ऑल ऑफ अस, हम सबके पास, डू नॉट हैव नहीं है, इक्वल बराबर, टैलेंट योग्यता। ये तो सही बात है कि हम सबके पास बराबर योग्यता नहीं है, बट लेकिन ऑल ऑफ अस, हम सबके पास, have, all of us have, हम सबके पास है an equal opportunity. Opportunity means अवसर, तो हम सभी के पास बराबर अवसर जरूर है।
ठीक है, अगर योग्यता अलग अलग है, किस कोई किसी चीज में अच्छा है, कोई किसी चीज में अच्छा है, कोई कम अच्छा है, कोई ज्यादा अच्छा है, तो इक्वल नहीं होता, अनइक्वल होता है। लेकिन अवसर हम सबको मिलेंगे अपनी अपनी फील्ड में आगे बढ़ने के। तो क्या है, but all of us have an equal opportunity to develop our talents. लेकिन हमारे पास अवसर जरूर है, बराबर अवसर, कि हम अपनी अपनी योग्यताएँ जो है, जिसमें हम अच्छे हैं, उनको विकसित कर सकें, टू डेवलप विकसित कर सकें। All of us do not have equal talent, but all of us have an equal opportunity to develop our talents. Next है, if you want to shine like a sun, अगर आप चाहते हो सूरज की तरह, लाइक सूरज की तरह चमकना, shine, first burn like a sun, तो पहले आपको सूरज की तरह जलना होगा। कहने का मतलब है कि सूरज पूरे विश्व में रोशनी फैलाता है, ठीक है, पूरे वर्ल्ड को रोशन कर देता है, तो उसके लिए भी कठिनाई तो उठाते हैं, वो पहले खुद जलता है। तो इसलिए अगर आपको भी चमकना है, फेमस होना है, अपना नाम कमाना है, तो पहले क्या है, कठिनाइयाँ उठाना सीखिए। ये भी एक बहुत अच्छी कोटेशन है और ये सब लोग जो इंग्लिश सीख रहे हैं और अभी शुरुआत से सीख रहे हैं उनके लिए काफी अच्छा है, वो लर्न कर सकते हैं। Even the greatest were beginners. Greatest मतलब ये है superlative degree, great, greater, greatest. तो ग्रेट महान, ग्रेटर उससे भी महान, और ग्रेटेस्ट हो गया सबसे महान, ठीक है। तो इवन द ग्रेटेस्ट, जो सबसे महान लोग हैं, वर बिगिनर्स, तो वो एक टाइम पे शुरुआती भी रहे थे, उन्होंने भी शुरुआत की थी कहीं ना कहीं से, ठीक है। तो सीधे ही महान नहीं बन जाते हैं, तो शुरुआत तो हम शुरुआती कदम सब लोग को उठाना पड़ता है। Even the greatest were beginners, तो सबसे महान लोग भी जो हैं वो एक बार शुरुआती थे, शुरू से उन्होंने स्टार्ट किया था। Don't be afraid to take that first step, इसलिए आपको डरना नहीं चाहिए टू टेक लेने से, दैट फर्स्ट स्टेप, वह पहला कदम, क्योंकि जो पहला कदम जब ले लेंगे तो उसी के बाद हमारी यात्रा शुरू होगी और सफलता की सीढ़ी हम चढ़ते जाएँगे। The best way to gain self confidence, gain means हासिल करना, सेल्फ कॉन्फिडेंस आत्मविश्वास, और हासिल करना या बढ़ाना। तो बेस्ट वे, सबसे अच्छा तरीका आत्मविश्वास बढ़ाने का है to do what you are afraid to do. ये तो बहुत अच्छी बात है। अफ्रेड मतलब हम सबको किसी ना किसी चीज से डर लगता है, तो उसी डर को आपको क्या करना है, इज टू डू, वो वाली चीज करिए जिससे आपको डर लगता है।
तभी आप कंफर्ट जोन से निकल के और वो चीज़ कर पाएँगे और फिर सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। जब वो चीज़ हम कर पाते हैं, जैसे कि कई लोग पब्लिक स्पीकिंग से डरते हैं, ठीक है, कई लोग इंग्लिश बोलना ही नहीं शुरू करना चाहते हैं, उनको कोई थोड़ी झिझक है या डर है, तो पहले क्या करो, अगर आपको आत्मविश्वास बढ़ाना है, first you have to do that thing what you are afraid to do. जिस चीज से आपको डर लगता है वो करना शुरू कीजिए। अपने अपने जो भी डर है उनको को ओवरकम कीजिए, डर को, डर के आगे जीत है तो जीत मिलेगी और आत्मविश्वास जरूर बढ़ेगा। You don't get what you wish for. You don't get, आपको नहीं मिलता है वो जो आप चाहते हैं, ठीक है। You get what you work for, तो आपको वो मिलता है व्हाट यू वर्क फॉर, जिसके लिए आप काम करते हैं। तो सिर्फ चाहने से कोई बात है वो आपकी पूरी नहीं हो सकती है, उसके लिए मेहनत जरूर करनी पड़ेगी। You don't get what you wish for, आपको वो नहीं मिलता है जो आप सिर्फ कामना करते हैं, चाहते हैं, आपकी इच्छा होती है, आपको वो मिलता है जिसके लिए आप मेहनत करते हैं और काम करते हैं। नेक्स्ट है don't try to be perfect. ऐसी कोशिश मत कीजिए हमेशा उत्तम बनने की कोशिश, हमेशा। Just try to be better than you were yesterday. तो बेटर का मतलब है बेहतर, ये भी यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री है, गुड बेटर बेस्ट, ठीक है। तो कंपैरेटिव मतलब किसी चीज से हम तुलना कर रहे हैं। Just try to be better, बस आप कोशिश कीजिए बेहतर होने की, देन। तो जब भी कंपैरेटिव डिग्री होती है तो देन यूज होता है, इसका भी मतलब होता है कि हम तुलना कर रहे हैं, टी एच ए एन, ठीक है। Than you were yesterday, yesterday means पिछला कल, टुमारो आने वाला कल, टुडे आज का दिन। तो yesterday than you were yesterday, जो आप पिछले कल जैसे थे उससे बेहतर बनने की कोशिश कीजिए। ये जरूरी नहीं है कि आपको बिल्कुल उत्तम बनना है, हर चीज में परफेक्ट बनना है, बस कल से बेहतर बनते जाइए, हर दिन प्रोग्रेस होती जाएगी और तब आप अपने आप ही बेस्ट बन जाओगे। Wake up with determination. Wake up means जगिए या सुबह जागो, विद डिटर्मिनेशन दृढ़ निश्चय के साथ, डिटर्मिनेशन दृढ़ निश्चय के साथ जागो। सुबह की शुरुआत अच्छी करो। Go to bed with satisfaction. Satisfaction means संतुष्टि, और ये संतुष्टि कैसी? जब आप सुबह सुबह कुछ निश्चय करते हो, आज का दिन मुझे ये ये काम कंप्लीट करने हैं, ऐसे मुझे अपने आप को बेहतर बनाना है पिछले कल से, तो क्या करना है? वेक अप विद डिटर्मिनेशन। तो बैड मूड में नहीं उठना है, खुश होके उठो, अपना निश्चय करो कि आज मुझे पूरा ये ये काम करना है, and go to bed with satisfaction, और संतुष्टि के साथ वापस सोने के लिए जाओ। गो टू बेड, सोने के लिए जाना, और संतुष्टि। ये क्यों है संतुष्टि? क्योंकि कोई आपने काम जो सोचा था या संकल्प किया था वो आपका पूरा हो गया है, इसलिए आपकी संतुष्टि हो गई है। तो wake up with determination, go to bed with satisfaction. Next है the best way to predict your future is to create it.
कई लोग होते हैं हम में से जो हम अपना भविष्य जानने की कोशिश करते हैं, लेकिन यहाँ कहा गया है the best way to predict your future, सबसे अच्छा तरीका या सर्वोत्तम तरीका टू प्रिडिक्ट, भविष्य का पता लगाना या भविष्यवाणी करना, योर फ्यूचर अपने भविष्य के बारे में, इज टू क्रिएट इट, तो वो है कि खुद अपना भविष्य बनाइए। When everything seems to be going against you, when जब, everything seems to be going सब कुछ, सीम्स मीन्स महसूस हो, मालूम हो या लगे, टू बी गोइंग जा रहा हो, अगेंस्ट विपरीत, यू आपके। जब आपको ऐसा महसूस हो कि सब चीजें आपके विपरीत या आपके अगेंस्ट जा रही हो, रिमेंबर याद रखिए, that the airplane takes off against the wind. तो आपको क्या याद रखना है कि जो एयरप्लेन या एरोप्लेन होता है, टेक्स ऑफ वो उड़ान भरता है, अगेंस्ट द विंड जो भी हवा का डायरेक्शन होता है, उसकी दिशा होती है, उसके अगेंस्ट, उसके विपरीत दिशा में ही उड़ान भरता है, नॉट विद इट, उसके साथ साथ नहीं। अब इसका डीप मीनिंग समझेंगे। व्हेन लाइफ गेट्स टफ, जब लाइफ हमारी बहुत मुश्किल हो जाए, and it feels like everything is working against you, और आपको महसूस हो, मालूम हो कि सब कुछ आपके विपरीत काम कर रहा है, तो आपको क्या याद रखना है, that challenges can be like the wind, कि जो भी हमारी चुनौतियाँ हैं वो हम बोल सकते हैं कि विंड की तरह हैं, हवा की तरह है, तेज हवाओं की तरह है, अगेंस्ट एन एयरप्लेन, जो कि एरोप्लेन के विपरीत दिशा में चलती हैं। Just as an airplane uses the wind to lift off, और जिस तरीके से एयरप्लेन एरोप्लेन यूज करता है, प्रयोग करता है इसी विंड को, हवा को, टू लिफ्ट ऑफ मतलब ऊपर उड़ान भरने के लिए, you can use difficulties to propel yourself forward. तो आप भी जो ये मुश्किल हालात होते हैं उनको यूज कर सकते हो टू प्रोपेल, प्रोपेल मीन्स उछाल या छलांग देने के लिए अपनी लाइफ में, योरसेल्फ फॉरवर्ड आगे बढ़ने के लिए, एंड अचीव सक्सेस और सफलता हासिल करने के लिए। नेक्स्ट है सक्सेस इज नॉट फाइनल, जो सफलता होती है वो आखिरी नहीं होती है। ऐसा नहीं है कि एक बार हमको सफलता मिल गई तो पूरी लाइफ के लिए सफलता मिल गई। फेलियर इज नॉट फेटल। इसी तरीके से जो असफलताएँ होती हैं वो भी घातक नहीं होती कि एक बार अगर असफल रहे तो बस हमारे विचार जो है वो सारे नेगेटिव हो जाएँगे। Success is not final, failure is not fatal.
It is the courage to continue that counts. तो मायने क्या रखता है इसमें? करेज, जो आपका साहस है, हिम्मत है आगे बढ़ने की, दैट काउंट्स, वही मायने रखता है। तो सक्सेस जो है वो भी एक आखिरी पड़ाव नहीं है जीवन का, ये तो पूरा गोल चक्र है, साइकिल है। कभी सक्सेस मिलेगा तो कभी फेलियर भी मिलेगा, और जो अगर फेलियर भी मिल जाए, असफल रहे, वो भी घातक नहीं है, उसमें भी बिल्कुल नेगेटिव नहीं बन जाना है। हमको क्या करना है, it is the courage to continue that counts. तो इस जिंदगी में मायने क्या रखता है कि कितने, कितनी शक्ति है, कितनी हिम्मत है हमें आगे बढ़ते रहने की। अब ये डीप मीनिंग भी समझेंगे। Success and failure are not permanent. तो यही बताया अभी, जैसे सक्सेस भी परमानेंट नहीं है, हमेशा नहीं रहेगा, फेलियर असफलता भी हमेशा नहीं रहेगी, नॉट परमानेंट, हमेशा नहीं है, स्थायी नहीं है ये। Even if you achieve success और फेस फेलियर, अगर आप सफलता हासिल करते हो या तो असफलता का सामना करते हो, what matters most is having the courage to keep going. तो क्या मायने सबसे ज्यादा रखता है कि कितनी हिम्मत है आप में आगे बढ़ते रहने की। द एबिलिटी टू परसीवियर, तो परसीवियर मीन्स मुश्किल हालातों के बावजूद भी आगे बढ़ते रहना, उसको कहते हैं परसीवियर। तो आप में कितनी एबिलिटी है, कितनी क्षमता है आगे बढ़ते रहने की मुश्किल हालातों के बावजूद भी। And continue trying is what truly counts in the long run. Continue trying, हमेशा ट्राई करते रहना, यही है जो सचमुच में मायने रखता है लंबी दौड़ में जीवन की। नेक्स्ट है योर टाइम इज लिमिटेड। आपका जो समय है इस धरती पर वो सीमित है। Don't waste it living someone else's life, else's life. तो जो हमारा समय है इस धरती पर वो सीमित है, इसलिए हमको इसे बर्बाद नहीं करना है। इट मतलब समय को, डोंट वेस्ट इट, तो इस समय को बर्बाद मत कीजिए। लिविंग समवन एल्सेस लाइफ, किसी और की जिंदगी जी कर इस समय को बर्बाद मत कीजिए। तो यहाँ पे कहने का मतलब है कि जब हमें पता है कि इस धरती पर हमारा टाइम जो है वो सीमित है, तो क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है कि क्या महत्वपूर्ण हो जाता है कि हमको not to spend it trying to live the life others expect of you, मतलब नॉट टू स्पेंड इट, इस टाइम को हमको इस तरीके से खर्च नहीं करना है कि हम जिए एक जिंदगी जो दूसरे चाहते हैं हमारे लिए। एक्सपेक्ट, आशा करना, इच्छा करना, ऑफ यू, तो दूसरों के नजरिए से या दूसरे जैसा चाहते हैं वैसी जिंदगी को जीने के बदले जैसा हम चाहते हैं उस तरीके से अपने जीवन को साकार करें। बी ट्रू टू योरसेल्फ, सच्चे बने रहिए। परस्यू योर पैशंस, जो आपके जुनून है उनको फॉलो करो, उनके पीछे चलिए। And make the most of the time you have by living authentically.
ऑथेंटिकली, सो सच्चाई से, ठीक है। तो और अपने पैशंस, अपने जुनून को हमको फॉलो करना है और make the most of the time, और जितना टाइम है उसको बिताना है सच्चाई भरा जीवन जी के। यहाँ पे जिन लोगों का जिक्र किया गया है कि अदर्स एक्सपेक्ट ऑफ यू, ये वो नेगेटिव लोग हैं जो हमको आगे बढ़ने से रोकते हैं और हमें नुक्स निकालते हैं, कभी अच्छाई नहीं देखते। तो उनके नजरिए से हमको जिंदगी नहीं जीनी है, हमको समझना है कि हमारा समय सीमित है, इसलिए अपने आप के लिए सच्चे रहें और जिंदगी को सच्चाई से जिएं, जैसा हम चाहते हैं अपने सपनों को सफल करें और अपने तरीके की जिंदगी जिएं। नेक्स्ट है the expert in anything was once a beginner. तो बिगिनर मीन्स शुरुआती और एक्सपर्ट माहिर। तो जो माहिर होते हैं किसी भी चीज में वो भी एक समय, यहाँ पे एक के लिए बात की है कि जो एक्सपर्ट है किसी चीज में वो भी एक बार था एक शुरुआती, उसने भी कभी ना कभी शुरुआत की थी, तब वो बना माहिर उस चीज में। तो कहने का मतलब क्या है, डीप मीनिंग क्या है, everyone who is now an expert और स्किल्ड, जो भी हम देखते हैं हमारे आसपास अब जो माहिर है या किसी कला में पारंगत है, निपुण है एट समथिंग, वो भी once started as a beginner, उसने भी एक बार जब शुरुआत की तो वो भी एक शुरुआती था। Don't be discouraged if you are just starting. तो इसलिए हौसला नहीं खोना है अगर आप नए हैं किसी चीज में, शुरुआत कर रहे हैं, ज्यादा टाइम नहीं हुआ है, क्योंकि everyone goes through a learning process, सब लोगों को एक लर्निंग प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। जब नई चीज की आप शुरुआत करते हैं, अपने आप को टाइम दो, तो विद टाइम, समय के साथ, डेडिकेशन, पूरे अपने समर्पण के साथ एंड प्रैक्टिस, अभ्यास के साथ, you can become an expert too. आप भी एक्सपर्ट, माहिर बन सकते हो जो आपने काम की शुरुआत की है। अपने आप को टाइम तो दो पहले। सो, दूसरे एक्सपर्ट्स को देखकर आपको ये भी सोचना है कि उसने भी कभी ना कभी जहां पहुंचा है इस मुकाम पर, तो कभी ना कभी तो वो शुरुआती रहा होगा। Next, success is stumbling from failure to failure. तो सक्सेस सफलता है, स्टम्बल मीन्स लड़खड़ाना, डगमगाना, पांव डगमगा जाते हैं जैसे, तो सफलता है लड़खड़ाना फ्रॉम फेलियर टू फेलियर, मतलब एक असफलता से दूसरी असफलता में लड़खड़ाना, with no loss of enthusiasm. Loss कमी, एंथुजियाज्म उत्साह, लेकिन एक असफलता के बाद दूसरी असफलता मिलती है, उसमें भी उत्साह में कमी नहीं होनी चाहिए, तभी अगर आप आगे बढ़ते रहोगे तो सक्सेस जरूर होगे। इसका मीनिंग भी समझते हैं। Success often involves facing failures along the way.
Success में अक्सर शामिल होता है फेसिंग फेलियर, तो असफलताओं का सामना करना अलोंग द वे। तो सक्सेस की जो राह होती है, सफलता की राह होती है, उसमें हमें असफलताएं भी मिलती हैं, उनका सामना करना पड़ता है उसके रास्ते में, अलोंग द वे, उसके रास्ते में। What's crucial, crucial is to keep moving forward. तो क्या इंपॉर्टेंट है कि आप आगे बढ़ते रहें, फॉरवर्ड आगे बढ़ते रहें, विद एंथुजियाज्म एंड डिटर्मिनेशन, उत्साह के साथ और दृढ़ निश्चय के साथ, दृढ़ संकल्प के साथ, डेस्पाइट सेटबैक्स, जो भी असफलताएं आती हैं उसके बावजूद भी आगे बढ़ते रहना। Each stumble is a step closer to success. Each, हर एक जो लड़खड़ाहट है वो एक कदम है सफलता की ओर। Next, the difference between a successful person and others. तो अगर हम देखें कि क्या भेद है एक सक्सेसफुल पर्सन, सफल आदमी में, एंड अदर्स, दूसरों में, it is not a lack of strength. तो वो लैक मीन्स कमी, स्ट्रेंथ साहस, तो साहस या बहादुरी में कमी नहीं है। Not a lack of knowledge, न ही है वो ज्ञान में कमी, but rather a lack in will. लेकिन असली में क्या है वो विल, इच्छा शक्ति में कमी। Success is not just about being strong और नॉलेजेबल। तो सक्सेस या सफलता सिर्फ इसके बारे में नहीं है कि हम स्ट्रांग हैं, साहसी हैं और बहुत नॉलेजेबल हैं, बहुत ज्ञान है हमें। It's about having the will power and determination to pursue your goals. तो किसके बारे में सफलता? कि हमें कितना इच्छा शक्ति है और कितना संकल्प है कि हम अपने गोल्स, अपने लक्ष्य को पाने के लिए आगे बढ़ते रहें। The difference lies in the level of commitment and perseverance. तो किसमें है डिफरेंस या भेद किसमें रहता है, किसमें निहित है? लेवल ऑफ कमिटमेंट, कितना कमिटेड है और हम मुश्किलों के बावजूद भी हम सफलता के पीछे कितनी इच्छा शक्ति से लगे रहते हैं, उसी पे डिपेंड करता है कि हम कितना सफल बनते हैं। Next, the only way to do great work is to love what you do. The only way, एकमात्र तरीका, टू do great work, महान काम करने का, इज टू लव, कि प्यार करें हम, अच्छा माने, व्हाट यू डू, जो भी हम काम कर रहे हैं उससे हमें लगाव हो। To achieve greatness in your work it's important to love and enjoy what you do. तो अगर आप चाहते हैं सफलता हासिल करना या महानता हासिल करना अपने काम में, तो क्या जरूरी है? अच्छा माने और एंजॉय भी करें जो भी आप कर रहे हो। तो जो भी आप कर रहे हो अगर वो अच्छे मूड से करोगे, पूरी लगन के साथ करोगे, तो आपका जो रिजल्ट होगा, एंड रिजल्ट, वो भी अच्छा ही होगा। ग्रेट वर्क आप प्रोड्यूस कर सकते हो। Passion and enthusiasm for your work will drive you to put in the effort needed to excel. Excel मतलब सफल होने के लिए जितना भी प्रयास आवश्यक है तो अगर आप पूरी लगन के साथ, पूरे उत्साह के साथ अपने काम को करते रहोगे तो क्या होगा, उतना एफर्ट डाल पाओगे जो कि सफल होने के लिए चाहिए। The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Future भविष्य, बिलोंग्स उनका होता है, दोज हु तो जो लोग बिलीव विश्वास करते हैं, in the beauty of their dreams अपने सपनों की सुंदरता में विश्वास करते हैं। योर ड्रीम्स एंड एस्पिरेशंस आपके सपने, आपकी आकांक्षाएं, have the power to shape your future उसमें शक्ति होती है कि वो अपने भविष्य को, आपके भविष्य को आकार दे सके। Believing in the beauty and possibility of your dreams is the first step towards realising them. इसलिए जो भी आप सपने देखते हो पहले उसमें विश्वास तो करो कि हाँ मैं ये पूरा कर लूंगा। तो believing in the beauty and possibility of your dreams, जो आपके सपने हैं उन पर विश्वास करना ही पहला कदम है कि आप उसको पूरा कर पाओगे, सफल बन पाओगे भविष्य में। Next, don't watch the clock, do what it does, keep going. तो डोंट वॉच मतलब देखते मत रहो क्लॉक घड़ी को, आपको करना क्या है, डू करो, व्हाट इट डज जो कि घड़ी करती है, और वो क्या करती है, घड़ी हमेशा चलती रहती है, तो आप भी चलते रहो, कीप गोइंग, चलते रहो। इसका ही मीनिंग है instead of constantly checking the time, focus on staying productive and moving forward. तो कॉन्स्टेंटली हर बार टाइम चेक करने के बजाय, इंस्टेड बजाय आपको क्या करना है, फोकस करना है, ध्यान केंद्रित करना है कि आप ज्यादा से ज्यादा अच्छा काम कर सकें, प्रोडक्टिव रहें और आगे बढ़ें। Keep progressing toward your goal, अपने गोल्स लक्ष्य की तरफ प्रोग्रेस करते रहें, आगे प्रगति करते रहें। Just like the clock keeps ticking without pause, just like एक घड़ी की तरह जो कि टिक टिक करते रहती है बिना रुके हुए। पॉज मीन्स बिना रुके हुए। अभी भी आप घड़ी को देखिए वो क्या कर रही है, चल रही है, तो अपने बस उसको किसी की परवाह नहीं है, बस वो चल रही है, अपना काम कर रही है। तो आप भी अगर अपने गोल पे फोकस रखोगे और प्रगति करते रहोगे, चाहे वो छोटे-छोटे स्टेप्स हों, तो आप जरूर अपने गोल को अचीव कर सकते हो। और ये बहुत अच्छी कोटेशन है, you can not always control what goes on outside. Outside means बाहर और कंट्रोल नियंत्रण। तो you can not always control, आप हमेशा नियंत्रित नहीं कर सकते हो what goes on outside. Outside मतलब बाहर क्या चल रहा है उसको आप नियंत्रित नहीं कर सकते हो, वो आपके कंट्रोल में नहीं है। But you can always control what goes on inside, लेकिन आपके मन के अंदर, दिल के अंदर, आपके अंदर क्या चल रहा है उस पर आपका हमेशा कंट्रोल या नियंत्रण हो सकता है, कैन हो सकता है। तो इसका मीनिंग है while external circumstances may be beyond your control, कि जबकि बाहरी परिस्थितियां मे बी हो सकता है, बियॉन्ड परे हो आपके नियंत्रण के, ठीक है। While external circumstances may be beyond your control, तो चाहे बाहरी परिस्थितियाँ मुश्किल हों या आपके कंट्रोल से बाहर हों, you always have control over your thoughts, attitudes and reactions. आपका हमेशा कंट्रोल रहता है अपने विचारों पर, एटीट्यूड्स, आपके नजरिए जो हैं जीवन के लिए और आप जैसे रिएक्ट करते हो, इस पर आपका कंट्रोल पूरा का पूरा रहता है। तो इसलिए focus on cultivating a positive mindset. इसलिए आपको ध्यान देना है कि हमेशा आप अपना माइंडसेट हमेशा पॉजिटिव रखें, पॉजिटिव थॉट्स रखें अपने दिमाग में, and maintaining inner strength regardless of external challenges. External challenges, बाहर की जो चुनौतियाँ होती हैं, तो उसको फाइट करने के लिए चाहे वो जितनी भी मुश्किल हो, मुश्किल हालात हो, लेकिन फिर भी अपना जो माइंडसेट है वो पॉजिटिव रखना है और आंतरिक शक्ति है उसको भी बनाए रखना है। बाहरी चैलेंजेस से घबराना नहीं है। मन के ऊपर तो हमको खुद ही कंट्रोल रखना है, तो we can control what goes on inside. हमको अपने मन के ऊपर और अपने ऊपर तो काबू रखना है, बाहर की परिस्थितियाँ तो हमारे कंट्रोल से बाहर है। So you can not always control what goes on outside, but you can always control what goes on inside. Nothing is impossible. The word itself says I am possible. Nothing is impossible. Impossible means असंभव, जो कि संभव नहीं है। तो कोई भी चीज असंभव नहीं होती। The word itself says, क्योंकि ये जो वर्ड है अगर हम इसको ध्यान से देखेंगे तो ये वर्ड खुद ब खुद क्या बोल रहा है, इटसेल्फ सेज, खुद ही कह रहा है I am possible. तो आप इसको अगर ध्यान से देखोगे और तोड़ तोड़ के बोलोगे तो ये वर्ड इटसेल्फ मतलब अपने आप क्या बोल रहा है, I am possible. That means मैं संभव हूँ। जैसे अगर हमारे सामने कुछ असंभव चीजें या चैलेंजेस आते हैं तो उससे शुरू में ही हमको उसको देखकर घबराना नहीं है और पॉजिटिव माइंडसेट रख के उसको कोशिश करनी है सॉल्व करने की। तो हो सकता है कि हमारी पॉजिटिविटी से ही वो हमारा टास्क जो है संभव हो जाए। नथिंग इज इम्पॉसिबल, कोई भी चीज ऐसी नहीं होती जो असंभव हो। शुरू में मुश्किल लग सकती है, लेकिन अगर हम धैर्य नहीं खोते, हौसला नहीं खोते हैं और उसके पीछे लगे रहते हैं तो हो सकता है वाला टास्क जो है वो थोड़ा इजी हो जाए हमारे लिए। अगर संभव ना भी हो तो इजीली हम उसको किस तरीके से कर पाए। तो ये एक है। सेकंड है, keep your face always towards the sunshine. Keep your face, अपना चेहरा, ऑलवेज हमेशा रखिए, कीप रखिए टुवर्ड्स द सनशाइन, तो सूर्य की रोशनी की तरफ अपना, टुवर्ड्स तरफ अपना फेस या फेस चेहरा हमेशा करके रखिए। And shadows will fall behind you. Shadows परछाई, फॉल पड़ेंगी, बिहाइंड पीछे। लाइट की तरफ अगर आप फेस करते हो तो क्या होता है, हमारी जो शेडोज होती हैं परछाई, वो हमारे पीछे को पड़ती हैं। तो इसमें क्या कहने का मतलब है, अगेन सनशाइन जो है वो positive, positive side of life उसको डिनोट करता है कि हमको हमेशा लाइफ में जो है वो पॉजिटिव आउटलुक, द आशावाद रखना चाहिए। तो उससे क्या होगा, जो भी नेगेटिविटी होगी, जो भी नकारात्मक चीजें होंगी, तो शेडो क्या दर्शा रहा है यहाँ पे, नेगेटिविटी। जो भी बुरी चीजें होंगी, नेगेटिव चीजें होंगी, वो हमारे पीछे ही रहेंगी। तो अगर हम अपना माइंडसेट पॉजिटिव रखते हैं तो क्या होगा, जो भी डिफिकल्टीज होंगी, परेशानियां आएंगी, वो हमारे पीछे होंगी। Keep your face always towards the sunshine and shadows will fall behind you. इसलिए हमको हमेशा आशावादी बन के रहना है, तो फिर जितनी भी नेगेटिव चीजें होंगी वो क्या होगा, हमारे पीछे रह जाएंगी और हम उसको पार करने में सफल हो जाएंगे। Next, I can't change the direction of the wind. मैं चेंज बदल नहीं सकता, द डायरेक्शन दिशा, ऑफ द विंड हवा की दिशा में बदल नहीं सकता, बट लेकिन I can adjust my sails to always reach my destination. Adjust change करना, बदलना। सेल का मतलब होता है जो जहाज या नाव की पाल होती है। जैसे कि कोई भी आपने जहाज देखा होगा, बोट या शिप देखी होगी, उसमें इस तरीके से आपने देखा होगा एक पाल या सेल बंधे हुए रहते हैं जिसमें हवा टकराती है और शिप जो है आगे को बढ़ती है। तो ये कह रहे हैं यहाँ पे, लेकिन मैं एडजस्ट कर सकता हूँ, चेंज कर सकता हूँ, बदल कर, बदल सकता हूँ जहाज की पाल to always reach my destination. Destination means मंजिल, तो हमेशा अपनी मंजिल पर पहुंचने के लिए मैं एडजस्ट कर सकता हूं अपने जहाज की पाल। तो यहां बोलने का मतलब है कि डायरेक्शन ऑफ विंड, इसका मतलब है कि जो बाहरी सर्कमस्टेंसेस होते हैं, परिस्थितियां होती हैं जो हमारे हाथ में नहीं है, तो वो तो हमको उनका सामना करना ही है, हम उनको बदल नहीं सकते, हमारा उनके ऊपर कोई जोर नहीं है। हवा चल रही है, उसका हम कुछ भी नहीं कर सकते, वो हमारे हाथ में नहीं है कि हवा की दिशा तो हम बदल ही नहीं सकते। लेकिन अगर हम नाव चला रहे हैं तो जो ये पाल होती है, सेल्स होते हैं, उसको तो हम एडजस्ट कर सकते हैं अपनी मंजिल पर पहुंचने के लिए। यहाँ पे बोला जा रहा है कि हमको अडेप्ट करना होता है, जो भी परिस्थिति होती है उसके हिसाब से हमको अपने आप को ढालना होता है।
ठीक है, तो कुछ कई बार ऐसी भी सिचुएशन आती है कि जो हमारे हाथ में नहीं है। अब हवा की दिशा को तो हम बदल नहीं सकते, कभी हमारे सामने ऐसी परिस्थिति आएंगी जिसको बदलना बहुत मुश्किल है, लेकिन फिर भी अगर हम सोच समझ के काम करें तो जैसे कि हम एडजस्ट करें सेल्स को, तो हम अपने मंजिल तक फिर भी पहुंच सकते हैं। Someone is sitting in the shade today. Someone कोई, is sitting बैठा है, इन द शेड छाया में, टुडे आज। तो आज कोई छाया में बैठा है because क्योंकि someone planted a tree a long time ago, क्योंकि किसी ने प्लांट किया था, उगाया था या लगाया था एक पेड़ अ लॉन्ग टाइम अगो, बहुत समय पहले। तो यहां बोलने का मतलब है कि जो आज हमारे सामने कंफर्ट है, आरामदायक सिचुएशन है, तो वो जो है पास्ट में की गई मेहनत का नतीजा है। तो यहाँ पे तो ट्री के कॉन्टेक्स्ट में बोला गया है कि हम जैसे भी कभी धूप से बचने के लिए किसी भी पेड़ की छाया में बैठ जाते हैं, लेकिन वो पेड़ किसने लगाया है क्या हम जानते हैं? तो इसका मतलब है कि आगे की प्लानिंग करना ये हमारे हाथ में है और हमको करना भी चाहिए, किसी के भी वो काम आ सकती है। तो आज जो हमारे कंफर्ट है, अगर हमको जैसे आरामदायक जिंदगी दी गई है तो हो सकता है हमारे पेरेंट्स ने मेहनत की है इसीलिए उन्होंने हमको ये आराम दिया है आजकल का। तो जो भी हम करंट जिंदगी में अभी आरामदायक जिंदगी जी रहे हैं वो किसी ना किसी के पास्ट में मेहनत का ही नतीजा है। तो हम भी मेहनत करेंगे, आगे किसी ना किसी के वो काम आएगी। Someone is sitting in the shade today because someone planted a tree a long time ago. Learn as if you will live forever. Learn सीखो, एज if जैसे कि, you will live forever कि आप हमेशा, फॉरएवर हमेशा जीवित रहोगे। तो अगर आपको सीखना है तो इस तरीके से सीखना है कि आप हमेशा जीवित रहोगे। Live like you will die tomorrow, और जियो ऐसे like you will die tomorrow. Die मर जाओगे, टुमारो कल, आने वाले कल को कहते हैं टुमारो। तो इसको हम दो भाग में बांट सकते हैं। Learn as if you will live forever, मतलब सीखते रहो, अपनी पर्सनल ग्रोथ करते रहो, ये सोच के कि आपकी लाइफ जो है वो हमेशा के लिए है, आप हमेशा जीने वाले हो, इसलिए रोज कुछ ना कुछ सीखते रहो। और फिर सेकेंड हाफ में बताया गया है live like you will die tomorrow. तो सेकेंड पार्ट का मतलब है कि कल की तो कोई गारंटी नहीं है, किसी ने भी अपना भविष्य देखा नहीं है, इसलिए जब आप जीते हो तो उसमें क्या है, किस तरीके की अप्रोच रखनी है कि कल का तो कोई भरोसा है नहीं, इसलिए आज जो है जिंदगी जी लो, अपनी सारी ख्वाहिशें पूरी कर लो। तो जीना है खुश होके जियो और अपनी ख्वाहिशें पूरी करो।
Don't जज each day by the harvest you reap. Don't जज, आप हर दिन का आंकलन इस चीज से मत करो, बाय द हार्वेस्ट, हार्वेस्ट फसल, यू रीप, रीप मीन्स काटते हो, मतलब हर दिन का आंकलन आप उससे मत करो कि आपको कैसी फसल मिली है या क्या पाया है आपने उस दिन, but by the seeds that you plant. तो किस चीज से आंकलन करना है? बाय द सीड्स, बीज दैट यू प्लांट, जो आप बोते हैं। इस कोटेशन का मतलब है कि हर दिन आप उसको इस तरीके से जज मत करो, उसका आंकलन ऐसे मत करो कि मुझे मिला क्या उस दिन, बल्कि आपको फोकस क्या करना है कि आपने उस दिन मतलब कैसे बीज बोते हो, आप क्या एफर्ट्स कर रहे हो अपने भविष्य के लिए, उससे आपको अपने दिन का आंकलन करना है कि आपने आज क्या ऐसा काम किया जिससे आपका भविष्य बनेगा। तो सिर्फ ये नहीं देखना है कि क्या मिला, कैसा दिन गुजरा, आपको ये देखना है कि मैंने आज यूटिलाइज किया क्या आज के दिन को, मैंने भविष्य के लिए क्या प्लानिंग करी है, कुछ अच्छे बीज बोए हैं जो कि मेरे को बाद में अच्छी फसल देंगे। The greatest glory in living lies not in never falling. Greatest सबसे बड़ी जो महिमा है जीने में वो रहती है इसमें नहीं कि हम कभी भी नहीं गिरे, but in rising every time we fall. लेकिन सबसे बड़ी गरिमा या महिमा किसमें है? जब भी हम गिरते हैं उस समय क्या हम उठते हैं? मतलब है कहने का, हमारी लाइफ में सेटबैक्स आते हैं, हम असफल रहते हैं कई काम करने में, लेकिन फिर भी वो जो हम गिरते हैं या हम असफल रहते हैं उसके बाद क्या हम फिर से अपने लाइफ को शुरू करते हैं कि नहीं? तो सबसे बड़ी महिमा क्या है जीने में? ये नहीं है कि हम कभी भी फेल नहीं हुए, असफल नहीं रहे, लेकिन इसमें है सबसे बड़ी महिमा कि अगर हम कभी गिरे हैं, कभी असफल रहे भी हैं, तो क्या हमने अपने आप को फिर से हौसला दिया है आगे बढ़ने का? क्योंकि असफलताएं तो सबकी लाइफ में आती है, लेकिन उससे उबरना कितने लोग कर पाते हैं? तो उसी जोश से फिर से उबर के और लाइफ को फिर से शुरू करना, इसमें सबसे बड़ी महिमा है लाइफ की। Never let success get to your head. Never let success, success सफलता को कभी भी अपने सिर पे हावी मत होने दीजिए। दैट मीन्स अगर आप सफल होते हो तो घमंड नहीं करना है। And never let failure get to your heart. Never let failure, failure असफलता, गेट टू योर हार्ट, दिल पे हावी नहीं होने देना है। तो बहुत अच्छी कोटेशन है कि अगर आप सफल होते हो, सफलताएं, सफलता की सीढ़ियां चढ़ जाते हो, तो उससे फिर आपको कभी भी घमंड नहीं करना है। अगर असफल रहते हो तो उसको भी दिल पे नहीं ले लेना है, क्योंकि असफलताएं तो सभी की राह में आती हैं, उसी को पार करना है, उससे अपने दिल को चोट नहीं पहुंचानी है, दुखी नहीं रहना है, आगे बढ़ना है फिर से। और सफल हो जाए तो उसमें भी घमंड नहीं करना है, क्योंकि ये तो पूरा चक्र है, क्योंकि ये तो लाइफ की साइकिल है, कभी हम सफल होंगे, कभी असफल भी रहेंगे।
Don't stop when you are tired. Don't stop, रुकिए मत, व्हेन यू आर टायर्ड, जब आप थक जाते हैं तब मत रुकिए। Stop when you are done. You are done means जब काम पूरा हो जाए। तो उस समय मत रुकिए जब आप थक जाते हो। अपनी मंजिल को पाने के लिए कई बार हो सकता है कि लंबा टाइम लग रहा है तो आप थकान महसूस करते हो, डीमोटिवेट हो जाते हो, लेकिन रुकना कब है? जब काम पूरा हो जाए। फिर भी हौसला देके आगे बढ़ो और स्टॉप, रुकना तभी है जब काम पूरा हो जाए। Next, the future depends on what you do today. Future भविष्य, डिपेंड्स निर्भर करता है, व्हाट क्या, टुडे आज। तो हमारा जो भविष्य है वो किस पर निर्भर करता है कि हम आज उसके बारे में क्या कर रहे हैं। तो भविष्य के लिए तो हम सभी प्लान करते हैं, लेकिन हम उसके लिए आज से क्या कदम उठा रहे हैं उस पर निर्भर करेगा कि भविष्य में हमको वो चीज हासिल होगी कि नहीं, हमें मिलेगी कि नहीं। Future depends on what you do today. In the end it's not the years in your life that count. In the end अंत में, इट्स नॉट द ईयर्स, वो साल नहीं होंगे, इन योर लाइफ आपके जीवन के वर्ष नहीं होंगे, दैट काउंट जो कि मायने रखेंगे। It's the life in your years. तो क्या मायने रखेंगे? लाइफ इन योर ईयर्स। आपने उन सालों में, जितने सालों में आप जीवित रहे उसमें आपने कितनी जान डाली। तो कहने का मतलब है कि आपको क्वांटिटी, मतलब क्वांटिटी मीन्स कितने साल जिए, उससे ज्यादा अच्छा या ज्यादा इंपॉर्टेंस किसको देनी है? क्वालिटी ऑफ लाइफ। जितने भी साल हम जीते हैं वो हमारे फुलफिलिंग होने चाहिए, हमारे अपने जो हमने अपने लिए गोल्स सेट किए हैं वो हमारे पूरे हो जाएं, हम खुश रहें, स्वस्थ रहें, तो वो जो हमारे जिंदगी के साल होंगे वो अच्छे बीते। जो भी साल जीते हैं उसमें इतनी जान डाल दो, खुशियां भर दो, ताकि हमारे पास अच्छी यादें और अच्छे अनुभव हम अपने दिल में संजो के रखें। The pessimist sees difficulty in every opportunity. Opportunity means अवसर, और पेसिमिस्ट का मतलब होता है निराशावादी, डिफिकल्टी हो गया मुश्किलें। तो देखिए निराशावादी एक तरीके के लोग होते हैं और हो गया ऑप्टिमिस्ट आशावादी, वो दूसरे तरीके के लोग होते हैं। तो सेकेंड लाइन में बोला गया है the optimist sees opportunity in every difficulty. अब बाकी वर्ड्स भी वही है, अपॉर्चुनिटी अवसर, डिफिकल्टी मुसीबत। तो ये दो नजरिए बताए गए हैं जो लोग लाइफ के लिए रखते हैं। एक हो गया पेसिमिस्टिक नजरिया, निराशावादी, और एक हो गया ऑप्टिमिस्टिक, आशावादी। तो ये दोनों नजरियों के बारे में बात की गई है। इसमें बोला गया है कि जो पेसिमिस्ट होते हैं ये लोग, इनका फोकस क्या होता है हमेशा on the problems and difficulties की जो भी कुछ मुसीबतें हैं, समस्याएं हैं, और वो भी हर सिचुएशन में, उनका फोकस इसमें होता है। लेकिन जो ऑप्टिमिस्टिक होते हैं, आशावादी होते हैं, वो क्या देखते हैं, हमेशा अगर मुश्किल हालात भी होंगे उसमें भी कि क्या अच्छा हो सकता है, कौन सा हमको अच्छा अवसर मिल सकता है, कैसे हम उस मुश्किल हालात से उभर के आ सकते हैं, ये सब देखते हैं। तो दोनों नजरिए हैं कि पेसिमिस्ट जो है वो हमेशा मुसीबतें ही देखता रहता है हर सिचुएशन में, हर अवसर में, लेकिन जो ऑप्टिमिस्ट होता है, आशावादी होता है, वो अवसर निकाल लेता है हर मुश्किल सिचुएशन से। नेक्स्ट है experience is a hard teacher because she gives the test first, the lesson afterwards. Experience आपको पता है, तजुर्बा या अनुभव, ये एक स्ट्रिक्ट टीचर की तरह है जो बहुत ही स्ट्रिक्ट होता है, और इसके लिए बोला गया कि पहले वो टेस्ट दे देती है और लेसन बाद में सिखाती है। तो एक्सपीरियंस ले लो, जिंदगी के एक्सपीरियंस, लाइफ के एक्सपीरियंस, अनुभव। तो जब भी हम कोई चैलेंज फेस करते हैं, कोई मुसीबत फेस करते हैं अपनी लाइफ में कभी भी, तो हम क्या होते हैं, उसमें सीखते हैं बाद में। We often learn from them, है ना। तो कब सीखते हैं? जब हम वो मुश्किल हालात से गुजर जाएं, तब तभी तो हम उसके बारे में कुछ सीख पाते हैं। मतलब हुआ कि हमने टेस्ट पहले दे दिया और सीखा उसके बारे में बाद में। तो लाइफ भी ऐसी है, जो हमारे अनुभव होते हैं जिंदगी को लेकर, तो ये एक हार्ड टीचर, स्ट्रिक्ट टीचर की तरह है लाइफ या एक्सपीरियंस, ठीक है। क्योंकि लाइफ में क्या होता है, टेस्ट हमको पहले मिल जाता है और सीखने को बाद में मिलता है। तो she gives test first, the lesson afterwards. इस तरीके के होते हैं हमारे अनुभव। नेक्स्ट है life can only be understood backwards but it must be lived forwards. तो जो जिंदगी की समझ होती है हमको, वो हमको कब आती है? जो चीजें हमारे साथ गुजर चुकी है। जैसे पहले वाले में भी हमने कहा ना कि पहले जब हम उस टेस्ट से गुजर जाते हैं तभी तो हम अनुभव लेते हैं। तो लाइफ भी ऐसी है, इसकी पूरी समझ हमको कब आती है? जब हम अपने पास्ट में देखते हैं, पीछे देखते हैं, जो हमारे साथ जो भी एक्सपीरियंस हो चुके हैं उनको देखते हैं, तो तभी हमको जिंदगी के मायने समझ में आते हैं। लेकिन मस्ट बी लिव्ड फॉरवर्ड्स, लेकिन जीना तो हमको कैसे पड़ता है, आगे ही देख कर ना। अगर लाइफ के बारे में समझना है तो हमेशा जो हमारे साथ हो चुका है, गुजर गया है जो टाइम, उनसे हमने जो सीखा है उससे ही लाइफ को समझा जा सकता है। जैसे कि हम स्टोरी पढ़ते हैं पास्ट में, जैसे हमारे साथ जो जो हो चुका है उसमें से मॉरल निकाल निकाल के हम लाइफ के बारे में समझ सकते हैं। हाउएवर, लेकिन फिर भी we have to live our life in the present, लेकिन हमको वर्तमान में रहकर ही जीना पड़ता है और move forward without knowing what will happen in the future.
और हमको जीनी भी इस तरीके से चाहिए कि आगे बढ़ते रहो और उसका हमको पता तो नहीं चलता कि फ्यूचर में हमारे लिए क्या है, भविष्य में हमारे लिए क्या है, लेकिन लेसन्स लेते रहिए अपनी लाइफ से, पूरे आपके तजुर्बे हुए हैं वहां से आप मॉरल लेसन्स लेते रहो और उनसे कुछ ना कुछ सीखकर लाइफ में आगे बढ़ते रहो। Give a man a fish and you feed him for a day. Teach a man to fish, to fish देखिए यहाँ पे है टू फिश और ये है give a fish. Teach a man to fish and you feed him for a lifetime. तो सीधे सीधे जो इसका मतलब निकलता है वो है कि अगर आपने किसी को इजीली कोई चीज दे दी तो ठीक है, हो सकता है कि एक दिन काम आएगी, दो दिन काम आएगी, लेकिन अगर आपने वही चीज किसी को सिखा दी तो वो पूरे जीवन भर उसके काम आएगी। इसीलिए कहते हैं कि instead of just giving someone something they need, it is better to teach them how to do it themselves. तो जैसे कि यहाँ फिशिंग का एग्जाम्पल दिया गया कि अगर आपने इसको किसी को एक फिश दे दी तो उसके एक दिन काम आएगी, लेकिन अगर आपने उसको मछली पकड़ना ही सिखा दिया लाइक फिशिंग, इस तरीके से वो लंबे टाइम तक अपने लिए खुद प्रबंध कर सकते हैं चीजों का। Greatest glory is not in never falling but in rising every time we fall. जो हमारी सबसे बड़ी गरिमा है या महिमा है वो इसमें नहीं है कि हम लाइफ में कभी भी गिरे नहीं हैं या नाकामयाबी का सामना नहीं किया, but in rising every time we fall. लेकिन किसमें है हमारी सबसे बड़ी गरिमा कि जितनी बार भी गिरे हैं, we fall, जितनी बार भी गिरे हैं उसके बाद अपने आप को फिर से संभाला है और फिर आगे बढ़े हैं। तो यही इसमें कहा गया है, it's not about avoiding mistake और failures but rather it is about how we handle them. Our true achievement is in getting back up and trying again when we face difficulties. जब भी हम गिरते हैं या मुसीबतों का सामना करते हैं तो क्या फिर से उठ के अपने आप को एक और मौका देते हैं? क्योंकि वही हमारी सबसे बड़ी गरिमा है या महिमा है। तो इसमें नहीं है कि भाई कभी भी हम गिरे नहीं या नाकामयाब नहीं हुए। सबसे बड़ी गरिमा किसमें होती है कि चलो अगर गिरे भी तो कम से कम दोबारा उठे तो सही और फिर से लाइफ शुरू की अपनी। Life is like riding a bicycle. To keep your balance you must keep moving. तो जो लाइफ है वो किस तरीके से है, जैसे कि साइकिल चलाते हैं हम लोग, तो जैसे साइकिल चलाने के लिए टू कीप your balance, अगर हमको बैलेंस बना के रखना है साइकिल का तो क्या करना पड़ेगा, you must keep moving, हमको साइकिल चलाते रहना पड़ेगा। लाइफ भी उसी तरीके से है, it is compare to a bicycle. यहाँ पे लाइफ और बाइसिकल दोनों को कंपेयर किया गया है। जैसे कि आपको साइकिल में बैलेंस बनाने के लिए चलते रहना पड़ता है, उसी तरीके से लाइफ में भी बैलेंस बनाने के लिए कभी रुकना नहीं है, चाहे कभी मुसीबतें आए, चाहे कभी अच्छी खुशी के अवसर भी हों, तो बैलेंस बना के बस आपको आगे बढ़ते रहना है, मूविंग फॉरवर्ड, और कुछ ना कुछ एक्शन लेते रहना है ताकि हम सही पाथ पर रहें, सही रास्ते पर रहें और बैलेंस बना के रखें। तो फ्रेंड, जितने भी आपको मैंने ये कोटेशंस बताई हैं, ये आप अगर आर्टिकल लिखते हैं, स्पीच लिख रहे हैं, कोई डिबेट कह रहे हैं या एसे लिख रहे हैं, इन सब में अगर आप कुछ अगर जो भी आप कोट कर सकते हैं तो ये ज़रूर कोट कीजिए, उससे ज़्यादा मार्क्स मिलते हैं और उससे ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है सुनने वाले पर। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है और कुछ सीखा है आपने, प्लीज़ लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और अगर चैनल पे नए हैं इसे सब्सक्राइब कीजिए। तो thank you everybody for watching. Comments में लिख के ज़रूर बताइए कैसा लगा video, and see you next time.